कच्छा हाट के विद्यार्दियों सूप्रभाग एन एसेस ओनलाइन क्लासेज में आपको स्वागत है अपना चल रहा था था थार्ड चैप्टर संस्रेशित रेशे एवं प्लास्टिक पिछले लेक्चर में आपको बताया था कि संस्रेशित रेशे क्या होते हैं और हमने उसमें तीन संस्रेशित रेशों की बनाने की विधी उनके गुणधर्म और उनको उप्योग पड़े जिनमें पहला धर रेयोन इसको करत्रिम रेशम भी कहते हैं और आपको बताया था कि र पुद्पाद होते हैं वस्त्र होते हैं जादा महेंगे होते हैं हर व्यक्ति पापड नहीं कर पाता इसलिए व्यग्यानिक उने रेसम का विकल्प बनाया रेयों दूसरा हमने बढ़ाता नाइलोन 66 और उसके उप्योंग देगे देवें स्लीपिंग बैग पैराशोट पाड़ों पर चड़ने की रसी जुराबे तूथ ब्रस का जो रेशा है वो भी इसी का बना है तीसरा हमने कल बढ़ाता पॉली एस्टर पॉली एस्टर पॉली मतलब अन अने करणों को जोड़ करके पॉली एस्टर बनाया जाता है आज हम बढ़ने जा रहे हैं कि नंबर चार रेशा है है कि एक्रिलिक कि एक्रिलिक कि सर्दियों में उन से बने हुए वस्त्रों को पहनते हैं है जैसे साल उड़तें हैं स्वेट्र बेंगते हैं अबillonel दो तरीग की होती है एक प्राकर्दी रून तो आप समझ गया होगे इसके उप्योग क्या है श्वेटर शाल आधी बनाने में जो गरम कपड़े होते हैं उनको बनाने में इसका उप्योग दिया जाता है कि इसका एक्रेडिक बस इतना इसके अंदर याद रखना है अब संस्रिष्ड रेसे हैं इनके कुछ गुमदर में तो कुछ कमियां भी है कुछ शीमाई मों मिआ हर चीज कि दो पहलू होते हैं कुछ उससे लाग होता हैं तो कुछ हानिया भी होते हैं सबसे बहले बात करते हैं, हम लाब दी, संस्क्रिशी द्रेसों में क्या-क्या गुज़ाद होते हैं, पहला, नमर एक, सबसें, यह सस्ते होते हैं, जसे माली जीर आपने बैड़ सीट खरी थे, अब एक बैडर सीट थो, जो प्राकर्तिक रेसम उससे बनी हुई है, और एक रेयोन से बनी हुई है, तो दोनों की जो रेट है, दोनों की जो कीमत है, उसमें राप दिन का अंतर होगा, रेयों से बने हुई जो बैड़ सीट है में और para para do Joe से बने हुए वस्तर कैसे होते हुए हर व्याक्ति के पहुंच में होते हैं और दूसरी बद अपिद अ हम् a हलके होते हैं में तिस तोह हलके होने करण इनमें बहुत कम होता है कि की दिसरी दुने महराism कि दूलने में आसान है कि संस्लेशी तुरेशों से बने बस्त्रों को जब आप दूते हो तो आसानी से दूल जाते हैं उनमें सल्वट भी नहीं पड़ती सूख भी जल्दी जाते हैं जैसे दूप में रखेंगे तो तुरंद वो पानी को नीचे पानी गर जाएगा वो आँमें प्राकर्तिक से बने बस्तर बताहन है यारा कि स्थाल शांति रेशु से बने वे बसे प्रेंगे बस्तर जयादा समयतका वंक्यों पानी कम लगता है इनको दोने में पानी कम सोखते हैं छाटा जल्दी सूख जाते हैं यह इनकी विशेष्टाइं है इसकी संसलेशित रेश्वा की ठीक है इसके अलावा दो कमिया है इनके अंदर संसलेशित रेश्वा के अंदर वो क्या क्या है उनके बारे में जानते हैं कमिया संसलेशित रेश्व से बने चूंकि आपको पता है संसलेशित रेश्वा किस से बनते हैं रसायलोजे कैमिकल से बनते हैं अब इनमें कुछ कमिया होती है कमी क्या है अगर इन वस्त्रों को पहन का हम रसोई में प्रियोग शला में काम करें और आग पकड़ लेगे किसी कान रस तो आग पकड़ने पर यह पिघल जाते हैं और जिसने पहन रखा इन वस्त्रों को उसकी बोड़ी के शरीर के चिपक जाते हैं यह संसलेशित रेशों का एक सबसे बड़ा नेगेटिव पाइंट है सबसे बड़ी कमी क्या कमी है यह जल्दी आग पकड़ लेते हैं और शरीर से चिपक जाते हैं यह सबसे बड़ी कमी है इसलिए कभी भी संसलेशित रेशों से बनेवी बस्त्रों को पहन कर रसोई गर्में और प्रियोग शाला में कारिय नहीं करना चाहिए यह सावदानी आमें रखनी है ठीके अब हम चलते हैं नेक्स्ट यह रहता है धर्यूब्र नेक्स्ट प्लास्टिक के बारे में आप्सभी परिचित हैं प्लास्टिक के उप्योग दैनिक जीवन के लगबग हर छेत्र में हम करते हैं आज हम रसोई घर में भी जाते हैं तो मसाले वगरा यूज करने के लिए अगरा लेने जाते हैं आदेबंद सामगरिया प्लास्टिक के में घरों में पहले लगडी के लोगे के आदि इस्तेमाल होते ते परिंद्टु आज उन सबके इस्थान पर क्या आगया है प्लास्टिक आगया है याने कि हमारे दैनिक जीवन का हर क्रिया प्लास्टिक से प्रभावित है प्लास्टिक का हम बहुत मात्रा उप्यों करते हैं आज हम यह जानेंगे कि प्लास्टिक है क्या कितने प्रकारगा होता है इसके लाब है तो कुछ हानिया भी रहे इन सब के बारे में जानने का प्र प्लास्टिक, प्लास्टिक है बहु लगे, जो अनेक सरल अनों को प्लास्टिक क्या एक बहु लगे, जो अनेक सरल अनों को सैंजित करके बनाया जाता है, प्लास्टिक दो प्रकार में होता है, मुख्य रूप से, प्लास्टिक कितने प्रकार में होता है, दो, पहला प्लास्टिक है, फर्मो प्लास्टिक, और दूसरा है फर्मो सेटिक प्लास्टिक, फर्मो सेटिक प्लास्टिक, देखिए, सबसे बहले बात करते हैं, थर्मो प्लास्टिक, फर्मो प्लास्टिक में जो बंदा होता हैं, उक इस तरह से, जेकी रुपने उते जेकी लीनिया इस परेज़ इस परेज़ इसमें इस परेज़ जो परे? इस परेज़ इस परेज़ इस परेज़ परेज़ इस अगय इस इस तरह से इसमें रचना है पाई जाती है यानि इसमें बंद चारो द्रब होते है ठीक है और इसमें बंद रचना है रूट मोत्य है कि इस आधार बार प्लास्टिक को दो भागों में बाट गया है थर्मो प्लास्टिक और थर्मो सेटिंग प्लास्टिक आप इन बंदों क्या प्रबाब करता है सबसे बहुत जानते हैं थर्मो प्लास्टिक के बारे थर्मो प्लास्टिक वह प्लास्टिक है जिसको गरम करने प नहों सो ne ज़ए सांचे में ढाला जा सकता है जैसे प्लाश्टिक प्न यांथ प्लाने के बाथ में आप उससे कोई दूसरी बना सकते हों दिप्बा को ठीक है तो मंचाया करते में इसको डाला जा सकता है क्योंकि इसमें लीनियर बंद पाई जाते हैं जब कि थर्मो सेटिंग प्लास्टिक वो प्लास्टिक होती है जिसको अगर आप गरव करोगे ना तो वह और ज्यादा हार्ड और ज्यादा कठोर हो जाएगी पिग लेगे जैसे बिजली के स्विच यह कौन सी प्लास्टिक के बने होते हैं थर्मो सेटिंग प्लास्टिक को जितना ज्यादा वह पठोर रुपता जाएगा इसको आप एक बार जिस सांचे में डल गया उस सांचे के अटिरिक्त अन्य सांचे में इसको डालना संभाव नहीं है ऐसी प्लास्टिक को कहा जाता है थर्मो सेटिंग प्लास्टिक तो क्या डेफिनेशन हुए इनकी वो देखते हैं पहला प्लास्टिक वह प्लास्टिक जिसे गरम करने पर नर्म हो जाती है तथा मन मन चित आका में ढाला जा सकता है इसके प्लास्टिक कर देखते हैं प्लास्टिक है रही प्लास्टिक जिसे घरम करने पर नर्म हो जाती है यह यह पिगल जाती है और मन वांशिता अकार्मश को डाला जाता है यह आए अधुट क्यार्ट प्लास्टिक को का जाता है थर्मो प्लास्टिक इसमें कौन-कौन से आते हैं थर्मो प्लास्टिक में पॉलिधिन कि और कि पीविश्टु कि यह दो प्लास्टिक इसके अंतरगा था पॉलिधिन तो क्यों कहां पर होता है पॉलिवेर बनाने में जो आप थैलिया काम में लेते हूं क्रिशी के पाइप बनाने में रेंपोर्ट बनाने में क्रिशी के इसके पीविश्टु काम में लेते हैं खोड़ी है बोतले बिवे पादी बनाने में इसका अप्यों किया पीविश्टु काँ पर होता है क्रिशी के पाई और रेंपोर्ट इनको बनाने में पीविश्टु का इसके माल किया जाता है पीविश्टु की फुल्पोर्ण क्या है जहां रखना उचले बाइदे एक्जाम में पॉली विनाइल प्लोग आएग यह इसके फुल्पोर्ण में पीविश्टु के पॉली विनाइल प्लोग तो यह आप नंबर एक प्लास्टिक हो गया कौन सा थर्मोप्लास्टिक यह बार दुबार रहीद करें से थर्मोप्लास्टिक क्या है वह प्लास्टिक है जिसे गरम करने कर नरम हो जाती है और मनवान से रातार में मन जाए साचे में इसको डाला जा सकता है ऐसे प्लास्टिक को कहा जाता है कौन सा थर्मो प्लास्टिक इसमें दो प्लास्टिक आता है पॉलिथीन और पीवीस पॉलिथीन को प्योग उपने बताए दिये और पीवीसी नेरा अब दूसरा प्लास्टिक आता है थार्मोशेटिंग प्राष्टिक नमबर दो थार्मोशेटिंग इस पर नीचे दाये चारों तरफ बंद पाई जाते हैं तो जब इसको गरम करेंगे तो यह जब बंद यह और ज्यादा जटिल हो जाते हैं यानि कि खटोर हो जाएगा प्लास्टिक तो इसको मंचय आप परतिमाब नहीं डाल सकती तो वह हैं प्लास्टिक जो गरम करने पर और अधिक खटोर हो जाता है प्लास्टिक जो गरम करने पर और अधिक खटोर हो जाता है तथा जिसे अन्य आतार में नहीं डाला जा सकता हो नहीं डाला जा सकता है उसको कहा जाता है अधिक फ्लास्टिक फ्लास्टिक जो एक बार जिस सांचे में ड़ल गया तो आपके घरों में विजली के स्विच बोर्ड वगर जो प्योग में लिए जाते हैं वह इसी प्लास्टिक के होता है इसके फर्मो सेटिंग के कभी आप कुपा आग में डालके देखना तिक लेंगे नहीं बल्कि और कठोर हो जाएंगे किसी का सिर्व और पोड़ देंगे ऐसे प्लास्टिक को कहा जाता है थर्मो सेटिंग प्लास्टिक इसमें दो आते हैं जैसे उसमें थे पीवी सी और पोलीथिन इसी तरह से थर्मो सेटिंग प्लास्टिक भी दो प्रकार में होता है कोन को सर्फ बैकलाइट और नेला माइट एज? और नेला माइट बैकलाइट क्या होता है क्युसमा वे विद्यूत का कुछाला पूपता तो यानि कि ना तो यह उसमा को प्लू कर पाता है ना विद्यूत को प्लू कर पाता है इससी फून के पारले इसका उपियों कहां पर बड़ते हैं इसका क्यों किया जाता है बिजली के स्विच्च बरतनों के हक्ते जैसे को करेग प्रेशर को कर तो प्रेशर को कर गाता कि इसका बना करण को आइससे तरह बजली के स्विच्ट जो होते हैं वह भी इसके बेगर उसमें करन नहीं जानगा क्यों क्यों कि उस्मा का मिद्ध क्या है कुछ थो तो इसी लिए श्विच वगरण इसी के बने होते हैं कि ओके दूसरा है मेले माइन मेले माइन का उप्यों का पर होता है जो रसोई के बरतन होते हैं रसोई के बरतन जिन पर विशेश रूप से इन खाना बनाते हैं वो इस मेला माइन प्लास्टिक के बने होते हैं एक मादा कुचाल व donut तिकम है कि असानी से उनको पकड़ सकते हैं उतार सकते हैं तो रसुंए के बसे बड़ और इसके मेलामगन इस तरह से दो तरह का प्लाश्टिक हुआ ठ्रम प्लाश्टिक निद्धेल धर्म स्कूर्ड प्लाश्ट्जित आप अच्छो देखिए कि प्लास्टिक जो है इसका इतना उप्योग क्यों हो रहा है में इस में गुण क्या है amekra अज अबने संवे क्लास्टिक प्लास्टिक प्रवेस करें कि इसक क्यों रहाए इसकि पुछ रीज़्यंस है पहला प्लास्टिक वजन में हलका है यानि कि भार में हलका होने के कार्ण इसको एक जगे से दूसरे इस्तान पर ले जाना ट्रांस्पोर्टेशन जो रहता है वो इजी हो जाता है आसान हो अग जैसे एक लहीं कि बनी कुरुषी है और एक प्लास्टिक की बनी कुरुषी लोही की कुर्षी को हम एक इस्तान पर ले जाएंगे बाएं लगेगी और प्लास्टिक की खुर्शों पर चोटा पच्छए उठागर कर आपग करकि दूसरे स्थान पर, तो भजन में वेट में हलकी होनेके कारकिए हुस्तिक का उप्ल। दूसरा सस्ता लकड़ी और लोहे की अपिछ्ञा प्लास्टिक से बनी वस्त में सस्ति होती है... इसलिए इसका इस्तिमाल ज्यादा एंग से अंग का थिक्रिया में थु Chief I love us Teman in Course 6 गयし फच्रतन में इसका सभी को पनी वस्तुविए होती हैakukanält कि इसलिए खादे पदार्तों के संग्रहेंद में इसका इस्तिमाल किया जाता है आज अचार यह मुर्भ्में अन्य खादे सामगरीया हैं होड्रिंस हैं प्लास्टिक के पात्रों में क्यों रखी जाती हैं क्योंकि उससे रियक्ट ने करती है अभी कर्दी इसलिए सुरक्सित रहती है का साथ में भाय जोड़ देघें तो इस यृष्ट में खुला ठोड़ देते हैं तो इसれं जंग लगने का खतरा रहता है ना खराब होने का खतरा रहता है तो फोस्तिक से बनी वस्तव हैं आASE इसलिए प्लास्टिक उप्योंग किया जाता है तो आज के लेक्चर में कि इतना ही बागे अपन अगले लेक्चर में पढ़ेंगे थैंक्यू वेरी मच्च पढ़े आगे बढ़ें